Hey guys, this is A P, welcome back to my official YouTube channel A P Sir English. Guys, C G L twenty twenty का एक और पेपर हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं। तेईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को सेकंड शिफ्ट में पेपर हुआ था। माफ़ करिएगा, इधर दो दिनों से हमें टाइम नहीं मिल पा रहा था, इसलिए पेपर नहीं सॉल्व कर पा रहे थे। चलिए आज शुरू करते हैं। ये जो पेपर हमारे पास दो तीन रह गए हैं C G L twenty twenty के, इनको भी फिनिश कर लेते हैं। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। फाइंड करना है हमें यहाँ पर most appropriate option to fill in the blank. Filler का क्वेश्चन है। Can you लिखा है, can you between these two shades of green, ये जो ग्रीन के दो शेड्स हैं क्या इनमें कुछ कर सकते हैं? बिटवीन they रखा है। डिस्टिंग्विश मीन्स होता है पता करना, अंतर करना, डिफ्रेंशिएट करना जिसे बोलते हैं। डिस्ट्रैक्ट मीन्स होता है पथभ्रष्ट हो जाना, यानी कि रास्ता, जैसे आप रास्ते से जा रहे हैं और पथभ्रष्ट हो जाओ, आप डिस्ट्रैक्ट हो जाओ, उसे बोलते हैं डिस्ट्रैक्ट हो जाना। डाइवर्ट भी सेम टाइप का होता है, विचलित हो जाना। जैसे डाइवर्जन इसी से बना है, मार्ग का डाइवर्जन किया जाता है, रूट का डाइवर्जन किया जाता है, सड़कों पर डाइवर्जन किया जाता है, तो डाइवर्ट भी इसी से बना है। डिटेक्ट मीन्स होता है कोई चीज़ पता लगाना, डिटेक्ट मीन्स होता है पता लगाना। तो यहाँ पर जो हमें पता करना है वो करना है कि क्या आप इन जो ग्रीन की दो शेड्स हैं शेड्स हैं इसमें क्या कुछ डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, कुछ डिस्टिंग्विश कर सकते हो, अंतर पता कर सकते हो, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो can you distinguish हो जाएगा। Option number first is going to be your right answer. Can you distinguish between these two shades of green, इन जो ग्रीन की दो शेड्स हैं इनके बीच क्या आप अंतर पैदा कर सकते हो, अंतर बता सकते हो, अंतर क्या है, यही आपसे क्वेश्चन किया जा रहा है यहाँ पर। तो जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। काफ़ी आसान है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में फाइंड करना है, ये ये है हमारा इनडायरेक्ट स्पीच। इनडायरेक्ट स्पीच जो स्टार्ट हो रहा है वो लिखा है अलास। अब आपको पता है कि अलास हो जाए, एक्सक्लेमेशन वर्ड होते हैं, एक्सक्लेमेटरी वर्ड जिसे आप बोलते हो। अलास ये सौरो को रिप्रेजेंट करता है, दुख को रिप्रेजेंट करता है। तो alas I have broken my brother's watch, ओह मैंने अपने भाई की वॉच तोड़ दी, ये सेंटेंस है। इसका हमें नरेशन बनाना है, ये डायरेक्ट है और हमें इसे इनडायरेक्ट बनाना है। तो अब आपको पता है ना, एक्स अलास जो होता है वो सौरो में बदलेगा। ही एक्सक्लेम्ड विथ सौरो सही हो जाएगा, ही एक्सक्लेम्ड विथ सौरो इसमें भी है, ही एक्सक्लेम्ड विथ सौरो इसमें भी है, ही एक्सक्लेम्ड विथ सौरो इसमें भी है, इसमें भी है। अब आपको पता करना है क्या है, that he had broken है, यहाँ सॉरी यहाँ पर लिखा है I have broken, तो I have का क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा। तो हैव देखो इन्होंने हैव ही कर दिया, गलत हो गया, इन्होंने मे कर दिया, गलत हो गया, इन्होंने हैज़ कर दिया, गलत हो गया। ऑप्शन नंबर फर्स्ट में बिल्कुल आसान है क्योंकि यहाँ पर इन्होंने हैड कर दिया है, कुछ और आपको करना ही नहीं होता है। ग्रामेटिकल आपको अगर कॉन्सेप्ट मजबूत है तो बहुत ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं पड़ता है, पेपर आसानी से हो जाते हैं और टाइम भी काफ़ी बच जाता है। पाँच सात सात या आठ मिनट में आप पच्चीस क्वेश्चन आसानी से कर लोगे अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस किया है तो। So option number first is going to be your right answer. Moving on next question number second, नहीं question number third.
Question number third में हमें फाइंड करना है इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से चार में एक ऐसा वर्ड होगा जो इनकरेक्टली स्पेल्ड किया गया होगा, उसी को हमें आंसर फाइंड करना है। बैरिकेड आपको पता है, बैरिकेड बैरियर से बना है और बैरिकेड का मीन्स होता है रोकना। बैरियर की स्पेलिंग जो होती है वो आपको पता है ना, यहाँ पर जो लिखा है B A double R I E R होती है, बैरियर होती है ना। बैरियर की स्पेलिंग ये कई बार पूछी गई है, तो यही बात याद रखिएगा। बिल्कुल सही से स्पेल्ड किया गया है, कोई एरर नहीं है बैरिकेड में। इन्फेक्शन भी बिल्कुल सही से स्पेल्ड किया गया है, कोई एरर नहीं है। इन्फेक्शन भी होता है तो कोई एरर नहीं है। जो एरर है वो थर्ड ऑप्शन में है, बट उससे पहले देख लेते हैं इनोवेशन। क्या इनोवेशन में कोई एरर है? बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इनोवेशन की स्पेलिंग भी यही होती है, I double N O V A T I O N. So option number fourth में भी कोई एरर नहीं है। ऑप्शन नंबर थर्ड में एरर है, ये प्रेशस हो जाएगा। अब प्रेशस की स्पेलिंग जो थर्ड में दे रखी है यही गलत है। यहाँ पर क्या होनी चाहिए थी स्पेलिंग? यहाँ पर P R E C I O U S होना चाहिए था ना, ये प्रेशस होना चाहिए था। और इसका सही से प्रोनाउंसिएट करिएगा, प्रोनाउंस करना बहुत ही ज़रूरी है। अच्छे से प्रोनाउंसिएशन कर, आप जितना अच्छा आपका प्रोनाउंसिएशन होगा उतनी अच्छे आपकी स्पेलिंग एरर पता कर लोगे, कितनी जल्दी आप कर पाओगे। अगर आप गलत प्रोनाउंस करोगे, किसी वर्ड को आप गलत प्रोनाउंस करोगे तो फिर वो गलत तरीके से आप इसे लिखोगे भी। तो प्रोनाउंसिएशन आपका बहुत ही ज़रूरी होना चाहिए। प्रेशस बोलेंगे इसे, प्रेशस है ना, इस टाइप से प्रेशस, कीमती जिसे बोलते हो, वैल्यूएबल जिसे बोलते हो, एक्सपेंसिव बोलते हो। तो third number is going to be your right answer. Moving on next question number fourth. Question number fourth में फाइंड करना है एरर, क्या कोई एरर है ऐसा हमें फाइंड करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में लिखा है the concept became too much clear to me. The concept became too much clear to me after my tutor showed me the diagram. जब डायग्राम ने बना, बनाया हमारे ट्यूटर साहब ने, तब हमें कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हुआ। अब ध्यान दीजिएगा, क्लियर तो हुआ बट यहाँ पर अब देखो एक एरर है टू मच के बारे में। आपने पढ़ रखा होगा, ज़रूर ये पढ़ रखा होगा। दो कॉन्सेप्ट होते हैं बेसिकली इसके, मच मच टू और एक होता है टू मच। मैं फिर से लिख देता हूँ यहाँ पर, एक होता है आपका मच टू और एक होता है टू मच। अब यहाँ पर देखना है टू मच के बाद जो आएगा वो नाउन आएगा और मच टू के बाद जो आएगा वो एडजेक्टिव आएगा, ये बात याद रखिएगा। तो यहाँ पर जो वर्ड दे रखा है क्लियर, ये क्लियर पार्ट्स ऑफ स्पीच में क्या है, एडजेक्टिव है, है ना। अगर ये एडजेक्टिव है तो टू मच ना होकर यहाँ पर क्या होना चाहिए था, मच को पहले और टू को बाद में, यानी मच टू होना चाहिए था। आंसर आपका क्या होना चाहिए था, मच टू होना चाहिए था, much too, much too clear, क्योंकि क्लियर अपने आप में पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है। अगर ये एडजेक्टिव है तो फिर ये वाला आप स्ट्रक्चर लगाएंगे, कौन सा, मच और प्लस टू प्लस एडजेक्टिव। अगर आपका बाद नाउन यूज रहा है तो फिर पहले टू फिर मच फिर नाउन, तो ये याद रखिएगा।
अच्छा, एक और तरीका, अगर इन दोनों में से आप कोई यूज़ नहीं करना चाह रहे हो, चूज नहीं करना चाह रहे हो, तो एक और तरीका है इसको सही करने का। क्या सही करने का तरीका वो ये है, ये कॉन्सेप्ट, ये सेंटेंस से हमें ये पता चल रहा है कि उसका जो कॉन्सेप्ट है क्लियर तो था, क्लियर तो था, बट टू मच क्लियर कब हुआ, यानी बहुत ज़्यादा क्लियर कब हुआ, जब वो डायग्राम बना दिया गया। तो यहाँ पर अगर आप चाहो तो कंपैरेटिव डिग्री भी रख सकते हो। कहाँ पर, टू मच की जगह पर, टू मच क्लियर की जगह पर अगर आप चाहो तो कंपैरेटिव डिग्री भी रख सकते हो। क्या रख दो, क्लियरर, है ना, C L E A R E R, clearer to me. तो इससे भी वो सेम मीनिंग निकल आएगी जो आप रख रहे थे मच टू क्लियर से, जो आप मच टू क्लियर से रख रहे हो अभी जो सही करके, वो सेम मीनिंग इससे भी निकल आएगी। तो आप चाहे जैसे भी कर लो वो सेंटेंस सही हो जाएगा। बट ये कॉन्सेप्ट, ये स्ट्रक्चर याद रखिएगा, मच टू और टू मच वाला। मच टू के बाद एडजेक्टिव आता है, टू मच के बाद नाउन आता है, तो याद रखिएगा। सो ऑप्शन नंबर सेकंड में आपके पास एरर है, बाकी सारे जो ऑप्शन है वो सारे सही हैं, जो स्लैश सारे सही हैं, बाकी ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ एरर जो थी वो सेकंड पार्ट में थी। उम्मीद है सब कुछ समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमारा जो है ईडीएम है। ईडीएम की अपनी अलग मीनिंग होती है, कुछ कुछ इसकी इम्प्लाइड मीनिंग होती है, कुछ लिटरल मीनिंग होती है। लिखा है to be light years away. To be light years away, इसकी मीनिंग अच्छे से समझिएगा। इसका मतलब होता है बहुत लंबा समय, बहुत लंबा समय जिसे बोलते हैं ना, to be light years away. इसका मतलब क्या होता है, to be very far from far away, जिसे बोलते हैं ना क्या, to be very far away, मतलब बहुत लंबा है ना, बहुत लंबा, बहुत दूर, बहुत ज़्यादा, तो वो हो जाएगा। अच्छा, ये पास्ट प्रेजेंट, यानी ये पास्ट के लिए भी, मतलब फ्यूचर के लिए भी हो सकता है, पास्ट के लिए भी हो सकता है। कोई लंबा आप समय, बहुत समय ना, बहुत लंबा समय जिसे बोलते हो, तो ये हो जाएगा to be light years away. Meaning क्या हो जाएगी, that is unlikely to happen near future, मतलब something that is unlikely to happen in near future, उसे हम बोल सकते हैं to be light years away, या to be very far away, कुछ भी बोल दो यहाँ पर, a very long time duration, कुछ भी बोल दो यहाँ पर, जो आंसर हो जाएगा। तो टाइम को रिप्रेजेंट करेगा। ऑप्शन में पहले लिखा है when something seems like to happen, नहीं ये तो गलत है, अनलाइकली टू हैपन होता है। And extremely long time from now in the past और फ्यूचर, बिल्कुल एग्जैक्टली जो बहुत लंबा समय होता है पास्ट या फ्यूचर को लेकर, वही होता है, क्या होता है, to be light years away. And unlikely event that happen suddenly, suddenly तो बिल्कुल नहीं है, ये तो गलत हो जाएगा। To be too distant for human beings to reach, मतलब सिर्फ और सिर्फ इंसानों की बात की जा रही है कि उसके पहुंच से बहुत दूर है, तो क्या चीज़, थोड़ा सा इससे बेटर जो वर्ड है मीनिंग होनी चाहिए वो सेकंड नंबर वाली होनी चाहिए, यानी कि जो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है इसका जो आंसर होगा वो सेकंड नंबर का होना चाहिए था। ये जो फोर्थ दे रखा है ये गलत हो जाएगा, मेरे हिसाब से भी गलत हो जाएगा। तो second number is going to be your right answer. Moving on next question number six देखते हैं।
Question number six में फाइंड करना है हमें one word substitution. One word substitution में क्या कह रहा है, अ पर्सन who entertains, एक ऐसा आदमी जो एंटरटेन्स करता है ना, people by doing difficult feats. Feats means होता है करतब, जिसे बोलते हो करतब। तो एक ऐसा आदमी जो डिफ़िकल्ट फीट्स करके आपको एंटरटेन करता है उसे क्या बोलते हैं, उसे क्या बोलते हैं, उसे एक्रोबैट बोलते हैं। एक्रोबैट समझिएगा, कलाबाज जिसे बोलते हो, कलाबाज देखते हो एक रस्सी पे एक पैर से चलते रहते हैं कलाबाज, है ना, तो उसे बोलते हैं एक्रोबैट। एक्रोबैट ऐसा इसी एक्रोबैट से एक्रोबैटिक्स एक सब्जेक्ट होता है, तो वो भी याद रखिएगा, एक्रोबैटिक्स। तो एक्रोबैट होता है, option number first is going to be your right answer. बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। कॉस्मोनॉट कॉस्मो से बना है, कॉस्मो मीन्स होता है जो हेवनली बॉडी होती है, जिसे आपने वर्ड सुन रखा, बिल्कुल सेम जो दे रखा है ऑप्शन नंबर थर्ड में, ये एक दूसरे के सिनोनिम हो जाएंगे, सेकंड थर्ड, यानी कॉस्मोनॉट और एस्ट्रोनॉट एक दूसरे के सिनोनिम है, ये बात याद रखिएगा। तो इसका भी मतलब होता है अंतरिक्ष यात्री, इसका और इसका भी मतलब अंतरिक्ष यात्री होता है। परफॉर्मर कॉमेडियन क्या होते हैं? परफॉर्मर कॉमेडियन बेसिकली आप कह सकते हो स्टैंड अप कॉमेडियन होते हैं, जैसे कपिल शर्मा, इस टाइप से, तो परफॉर्मर कॉमेडियन कहा जाएगा। So option number first is going to be your right answer. Moving on next question number seven देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में फाइंड करना है नो सब्स्टिट्यूशन, that means अगर रिक्वायरमेंट है इंप्रूवमेंट की तो करिए, नहीं तो नो इंप्रूवमेंट बताइए। तो ये हमें कह रहा है, लिखा है the warden punished, the warden दे रखा है, the warden punished the students. फिर से मैं एक बार बता दे रहा हूँ, लिखा है the warden punished the students, subject हमारी मेन क्लॉज हो गई। Who violates the rules of the hostel, जो हॉस्टल के रूल को वायलेट करता है। यहाँ पर लिखा है पनिश किया था, यहाँ पर करता है, बात गलत आ रही ना। एक हमारी मेन क्लॉज है, मेन क्लॉज का जो टेंस है वो पास्ट का है, तो सबऑर्डिनेट क्लॉज जो हमारी है जिसे रिलेटिव क्लॉज बोलते हैं, डब्ल्यू एच ओ दे रखा है, रिलेटिव प्रोनाउन दे रखा है ना, ये स्टूडेंट्स को देख रहा है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। एक तो कई तरीके से ये गलत हो सकता है, अगर इसे कोई प्रेजेंट माने, पहली बात तो मानेंगे नहीं क्योंकि ये पास्ट में है तो इसे भी पास्ट में रहना चाहिए, बट अगर है आप प्रेजेंट मान भी रहे हो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो आपको पता ना ये who relative pronoun है, एंटीसीडेंट इसका डब्ल्यू स्टूडेंट्स हुआ। अगर इसका एंटीसीडेंट स्टूडेंट्स हुआ तो अब आपको पता है ना जो है who pronoun हो जाए, ओ सॉरी प्लूरल हो जाएगा, तो यहाँ पर वायलेट्स ना होकर वायलेट होना चाहिए था, वो तो वही है। चलो मैंने एक तरीका बता दिया, बट यहाँ पर लॉजिकली जो क्या है वो हमारी मेन क्लॉज पास्ट में है, तो हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज या फिर जिसे आप रिलेटिव क्लॉज बोलते हो वो भी हमारी पास्ट में होनी चाहिए थी। पास्ट में होगी तो पास्ट में यहाँ पर वायलेट्स ना होकर वायलेटेड होना चाहिए था। Who violated the rules of the hostel, तो यहाँ पर वायलेटेड होगा। अब वायलेटेड देख लीजिए किसमें है, आर वायलेटेड इन्होंने कर दिया, आर वायलेट क्या कुछ होता है, कुछ होता ही नहीं, गलत हो गया। Who is violating, यहाँ पर सिंगुलर बना दिया और प्रेजेंट भी बना दिया, कंटिन्यूअस से भी गलत हो गया ना, जो लिखा है वो तो गलत है ही है। अब ऑप्शन नंबर फर्स्ट में सही है who violated, मैंने पहले ही बता दिया था, सोचिएगा। Option number first is going to be your right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में हमें फाइंड करना है एंटोनिम किसका, ओबीज का। ओबीज मतलब होता है मोटा, जिसे बोलते हैं ना, मोटापा जिसे बोलते हो, ओबीज। ओबीज से बना है ओबेसिटी, वर्ड्स आपने सुन रखा है, ओबेसिटी जिसे बोलते हो, है ना, ओबेसिटी, ये हो जाएगा ओबेसिटी इसका नाउन, और ओबीज मीन्स होता है एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है मोटा, फैट जिसे बोलते हो। तो इसका सिनोनिम अगर देख लें तो देख सकते हो आप, आ, जैसे मैं बोलूँ क्या, एक ईडियम आती है रॉली पॉली, आपने वर्ड सुन रखा होगा रॉली पॉली, है ना, रॉली पॉली करके। रॉली पॉली मीन्स होता है बहुत ही मोटा। प्लम्प आपने वर्ड सुन रखा होगा, इससे पहले सीजीएल के पेपर में पूछा गया है प्लम्प लेडी, है ना, प्लम्प लेडी मतलब प्लम्प भी हो जाता है गोल मटोल मोटा इस टाइप से। कॉर्पुलेंट वर्ड सुनी रखा होगा, इसका सिनोनिम हो जाएगा corpulent, C O R P U L A N T, corpulent, है ना, ये भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। फ्लैशी तो वर्ड भी बहुत ही आसान है, फ्लैशी ये इसका सिनोनिम हो जाएगा किसका, ओबीस का। तो मैंने और भी एक और ईडियम अगर आपने सुन रखा होगा तो वो आता है कुछ ब्रॉड इन the beam करके, आपने सुन रखा है क्या, ब्रॉड इन the beam, है ना, ब्रॉड इन the beam, ये भी इसका सिनोनिम है। इसका मतलब होता है मोटापा, ओबीस से रिलेटेड है, याद रखिएगा। तो ये सिनोनिम मैंने बता दिए। ग्रेसी का मतलब जानते हो क्या होता है, ग्रेसी, ग्रेसी मीन्स क्या होता है बताइए, फैटी, यानी सेम सिनोनिम है इसका ओबीस का, तो सिनोनिम हो जाएगा इसका ग्रेसी। लार्ज मीन्स बड़ा होता है, स्लिम मीन्स पतला होता है, तो स्लिम इसका एंटोनिम हो जाएगा option number third. Stout means भी होता है मोटा, सो ऑप्शन नंबर फोर्थ भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, यानी सिर्फ और सिर्फ स्लिम दे रखा है इसका एंटोनिम। स्लिम मीन्स होता है पतला, ओबीस मीन्स होता है मोटा। एक दूसरे के एंटोनिम है कि नहीं, बिल्कुल एंटोनिम है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में फाइंड करना है हमें जंबल। जंबल करने के तरीके बता चुका हूँ और ये सीरीज़ मैं अपने क्लास में भी चला रहा हूँ, तो मैंने बहुत सारे तरीके बता भी दिए हैं। अब देखिए आप एक ऐसा स्टेटमेंट फाइंड करिए जो इस सेंटेंस को स्टार्ट कर रहा हो, पैसेज को स्टार्ट कर रहा हो। तो पढ़ते हैं, पढ़ लिया। दो लिखा है, though they had never ever heard Subha, है ना, सुबह के बारे में उन्होंने अभी तक नहीं सुना था। Utter this name, their name, they unerringly recognised her footsteps as she came into their shed. कुछ ऐसा लग रहा है इसके बारे में कुछ और पहले बात की गई है, तो ऐसे तो नहीं स्टार्ट होने वाला है, ऐसे तो नहीं होगा। They even understood the precious. अब ध्यान दीजिएगा, मैंने यहाँ देखा ना प्रोनाउन यूज किया गया है। अगर सेंटेंस में कोई नाउन नहीं आया इसका तो तो ठीक है, बट अगर इसका नाउन आया है तो सेंटेंस को स्टार्ट नहीं करेगा, इसलिए बी को रिजर्व रखिए। सी देखते हैं, Subha did really have a close circle of friends and companions, they were, अब कौन कौन से हैं उसमें, सरबसी एंड पंगुली, ये सब टाइप के हैं। Two cows living in their cow shed, इस टाइप से हैं। तो ये जो दे प्रोनाउन है ये एक्चुअल में किसका है, ये इन्हीं का है। तो जाहिर सी बात है सी के बाद ही बी आएगा, जहाँ जहाँ आए सी के बाद ही बी आए, चाहे तुरंत बाद में आए कैसे भी आए, पता ध्यान दीजिएगा। तो ये भी है। और फिर अगेन अगेन लिखा है डी में, they understood the silent mechanology tune of her unspoken words during those of mother moments and the intensity of her expressions more easily than the spoken language of other humans। ये बात कर रहा है। Though they had never ever heard Subha utter their names, बिल्कुल सही। तो अब ये बात समझ में आ गई कि सी के बाद क्या आना चाहिए, ए आना चाहिए था।
सी के बाद ए आना चाहिए था, फिर आएगा डी, हाँ फिर डी आएगा, इसके बाद बी आना चाहिए। हाँ तो सी ए डी बी बिल्कुल हो जाएगा। देखो ये लिखा भी है ना, C A D B, C A D B बिल्कुल सही हो जाएगा ये। सो ऑप्शन नंबर सेकंड है यहाँ पर सही हो जाएगा, बाकी सारे गलत हो जाएंगे। डी से तो नहीं स्टार्ट करेंगे यहाँ पर, देखा था हमने बताया था ना रिजर्व रखेंगे क्योंकि यहाँ भी दे प्रोनाउन है तो इससे नहीं स्टार्ट करेंगे। सी सी से हमारा ध्यान दीजिएगा, सी के बाद बी नहीं आ रहा है यहाँ पर, सी के बाद ए आएगा। तो C A D B is going to be your right answer, second number, option number second. Moving on next question number ten देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में फाइंड करना है हमें idiom a fish of out of water. वही मतलब है ना, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाती है, बाहर निकालो मर जाती है। कितना अच्छा पोएम थी, हम लोग बचपन से याद करते आ रहे हैं। वही है ना, a fish out of water मतलब कि अगर आपको आपकी ओरिजिनल सिचुएशन से या कंफर्टेबल जोन से आपको बाहर कर दिया जाए तो आप अनकंफर्टेबल फील करने लगते हो, वही हाल है। फिश को जब, मछली को जब पानी से बाहर कर दिया जाए तो वो तड़पने लगती है ना, मरने के कगार पर आ जाती है, इस टाइप से अनकंफर्टेबल फील करती है बेसिकली। तो a fish out of water का मतलब सेम वही हो जाएगा, not feeling relaxed जिसे बोलते हो ना। A fish out of water का मतलब होता है not feeling relaxed, away from the familiar environment, away from the familiar environment जिसे बोलते हो ना, फैमिलियर एनवायरनमेंट से दूर हो जाना। Feel uncomfortable in unfamiliar surroundings, ये भी कई मीनिंग इसके हो सकते हैं। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, feel uncomfortable in unfamiliar surroundings, तो ये हो जाएगा यहाँ पर। एक और सेम इसका ईडियम आता रहता है, कभी आपने सुन रखा होगा, square peg in a round hole. A square है ना, a square peg, P E G, peg, peg means होती है खूंटी। हम लोग जैसे गांव में ना, गांव के लोग क्या होते हैं, खूंटी गाड़ देते हैं ना दीवार में, खूंटी बोलते हैं उसे, जहाँ पर कुछ टांग दिया जाता है, झोले कपड़े बैग कुछ वगैरह एटसेट्रा, तो वो बोलते हैं। तो क्या होगा, square peg in a round round hole. अब बात वही समझ में आ गया होगा, आप सभी को समझ में आ गया होगा। बेसिकली मैं जैसे मैंने बोला खूंटी तो समझ में आ गया होगा। ये खूंटी का जो शेप, आप आपकी जो खूंटी का शेप है वो ऐसे है, बट आपका जो होल, दीवार का होल है वो फिर गोल है यानी राउंड है। तो अब क्या आप उसके अंदर ये अगर आप लगाओगे तो क्या जा पाएगी, अनकंफर्टेबल होगी, नहीं जा पाएगी। इसीलिए वही सेम मीडियम ये पूछा गया है। तो उम्मीद है मीनिंग आपको समझ में आ गई होगी। देख लेते हैं। So option number first is going to be your right answer, इसका मीनिंग सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में फाइंड करना है एरर, क्या कोई एरर है या नहीं है देखना है। लिखा है सेंटेंस में, Mister Rao asked the newcomer, Mister Rao asked the newcomer, past की बात है, ध्यान दीजिएगा। फिर कह रहा है टू his office, अपनी बात में यहाँ पर बात हो गई। अभी हमारी मेन क्लॉज कह रहा है फिर if he will minded, अब देखो if he will minded, सबसे पहली बात तो एरर पता चल ही गई, क्योंकि आपको पता है विल जो है वो मॉडल वर्ब है और मॉडल वर्ब के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। कोई भी मॉडल वर्ब हो, can, could, may, might, shall, should, ये भी है, इनके बाद वर्ब की we one form आती है। तो माइंडेड तो कभी आ ही नहीं सकता है ना, तुरंत नहीं आएगा।
तो यहाँ पर एरर तो आपको पता ही चल गया होगा। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए था, Mister Rao asked the newcomer. अब चूंकि बात है पास्ट की तो यहाँ पर विल ना होकर क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा। तो क्या लिखोगे, if he would, है ना, वुड। अब आपको पता है ना वुड मॉडल वर्ब है, इसके साथ माइंडेड नहीं आएगा, माइंड की कौन सी फॉर्म आएगी, बी वन फॉर्म आएगी, तो माइंड लिखेंगे आप, है ना। तो क्या हो जाएगा, if he would mind, है ना, वर्किंग लेट that day. तो option number first sorry option number second is going to be your right answer. उम्मीद है सबको समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। इन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में फाइंड करना है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट की बात की जा रही है, देखते हैं। सेंटेंस इंप्रूवमेंट में फाइंड करना है the minister, the minister along with his team members. अब आपको पता है ना, जब दो नाउन विद, है ना, जब दो noun with, together with, together with हो जाए, है ना, या फिर अलॉन्ग विद हो जाए इस टाइप से, या फिर हेडेड बाय, गाइडेड बाय, इनके साथ अगर जुड़ रहे हो तो जो वर्ब आती है वो पहले वाले नाउन के अनुसार आती है ना, एस वन की आती है। ये बात याद रखिएगा। चाहे वो एस वन हमारा प्लूरल होगा तो वर्ब प्लूरल होगी, अगर वो सब्जेक्ट हमारा पहला सिंगुलर होगा तो सिंगुलर होगी, ये बात याद रखिएगा। जब भी कोई दो नाउन इनके साथ जुड़े हों तो इनकी जो ये वर्ड्स होते हैं इनसे पहले जो नाउन होगा उन्हीं की वर्ब आती है। क्यों? क्योंकि ये सारे के सारे प्रपोजिशनल या प्रेपोजिशन बन जाते हैं और प्रेपोजिशन के बाद उनकी अपना ऑब्जेक्टिव फॉर्म आ जाता है, सब्जेक्ट नहीं बनने का काम करते हैं वो, तो वो सब्जेक्ट नहीं बन पाते हैं। इसलिए जो मेन सब्जेक्ट होता है वो हमारा इनके पहले जो वर्ड बैठा होगा वो होगा, चाहे वो सिंगुलर होगा तो सिंगुलर वर्ब आएगी, प्लूरल होगा तो प्लूरल वर्ब आएगी। अब देखिए लिखा है यहाँ पर the minister, इसके बाद लिखा है along with his team members. अब ये चाहे प्लूरल हो चाहे सिंगुलर हो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है इस वर्ब पर, क्योंकि जो वर्ब आएगी वो किसकी आएगी, पहले वाले की आएगी। तो the minister बिल्कुल सिंगुलर है। The minister along with his team members is expected, बिल्कुल आपको पता है ना ये इज़ जो है वो बी की फॉर्म है, बी की फॉर्म के साथ अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है तो सेंटेंस पैसिव वॉइस हो जाता है। तो क्या कह रहा है, उम्मीद की जाती है टू अराइव शॉर्टली, बहुत ही जल्द अराइव करने का, है ना। तो इस चीज़ की उम्मीद की जाती है कि वो बहुत ही जल्द अराइव करेंगे, ये बात की जा रही है। तो यह मैं यहाँ बिल्कुल सेंटेंस सही लिखा है। बोलते नहीं it is expected to arrive, है ना, जैसे बोलता हूँ ना train is expected to arrive, train की ऐसा उम्मीद कर किया जाता है कि वो अराइव करेगी या करती है, इस टाइप से। तो minister along with his team members is expected to arrive, बिल्कुल सही है। अगर यहाँ पर आर लिखा होता तो ये सेंटेंस गलत हो जाता, आर एक्सपेक्टेड गलत हो जाता है यहाँ पर, समझिएगा। तो इस सेंटेंस में कहीं कोई एरर नहीं है, क्योंकि पहले वाले में लिख रखा है आर एक्सपेक्ट, तो ऐसा कुछ होगा नहीं, आर एक्सपेक्टेशंस कर से कुछ होगा नहीं, बन ही नहीं रहा है। आर एक्सपेक्ट क्या होता है, आर एक्सपेक्टेड हम देखो यहाँ पर इन्होंने लिख भी दिया है सेकंड वाले में, बहुत से लोग इसे यहाँ पर इसको भी मार दिए होंगे, बट मैंने बता दिया ना यहाँ पर ये नहीं होगा, है ना, ये जो लिखा है ये गलत हो जाएगा। और are being expected तो ये भी गलत हो रहा है। सो ऑप्शन नंबर इसमें थर्ड है, कोई इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही लिखा है ना। गलत तब होता जब मैंने गलत ऑप्शन बता दिए है ना, इनमें से क्या कैसे गलत हो सकता था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में फाइंड करना है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। यहाँ पर लिखा है a secret or disguised way of writing, है ना, a secret or disguised way of writing, उसे क्या बोलते हैं बताइए जरा।
Secret और डिस्गाइज्ड वे ऑफ राइटिंग उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं साइफर। ध्यान दीजिएगा, साइफर बोलते हैं। एम्बलम बेसिकली प्रतीक होता है, सिंबल होता है, जिसे ध्यान दीजिएगा, प्रतीक होता है, सिंबल होता है। एम्बलम के दो मीनिंग होते हैं, एक तो प्रतीक जो हम ना एम्बलम, ऐसे ताबीज़ टाइप का जो बना दिया जाता है उसे सिंबल, उसे भी बोलते हैं। और एक होता है प्रस्तावना, जिसे प्रीफेस बोलते हैं, है ना। किसी चीज़ किसी बुक में पहले लिखा जो पन्ना होता है, पेज होता है, उसे बोलते हैं एम्बलम टाइप का, है ना, प्रीफेस बोलते हैं, प्रस्तावना टाइप का। तो दो मीनिंग होते हैं। सिंबल मीनिंग जानते हो, सिंबल पजल की भी मीनिंग जानते हो आप। साइफर होगा इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा। साइफर की दो स्पेलिंग होती है, एक तो ये वाली जिसका मीनिंग ये है a secret और डिस्गाइज वे ऑफ राइटिंग, एक दूसरा साइफर होता है, आपने सुन रखा है क्या, इससे पहले एग्जाम में पूछा गया है। एक दूसरा साइफर होता है, उसके दूसरी स्पेलिंग जो क्या थी वो सी आई थी। अगर आपने नहीं देखा तो पुराने पेपर इससे पहले जो हमने करा दिया है उससे वो ज़रूर पढ़िए, आप स्टार्टिंग से पढ़िए उनको। साइफर वहाँ पर मतलब होता है सीक्रेट पैटर्न ऑफ राइटिंग, है ना, जो बेसिकली कोड वाला होता है। यहाँ पर साइफर स्पेलिंग ये होती है, दोनों स्पेलिंग होती है मेरे ख्याल से, ये दोनों स्पेलिंग एक ही होती हैं। साइफर की सी आई और सी वाई दोनों होती हैं, एक ही होती हैं, क्योंकि मीनिंग इसकी भी एक ही यही है और जो यहाँ पर साइफर है इसकी भी यही मीनिंग है। तो, तो कुल मिला के हमको लगता है साइफर जो है ये दोनों स्पेलिंग याद रखिएगा, सी वाई भी सही है और सी आई भी सही है, ये बात याद रखिएगा। तो साइफर की दो स्पेलिंग है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में हमारा अगेन पैराजम्बल क्वेश्चन है। देख लीजिए, एक ऐसा स्टेटमेंट फाइंड करिए जो सेंटेंस को स्टार्ट कर रहा होगा। ए ऑप्शन कह रहा है a fox hearing the cock and thinking, ये सुनते हुए, क्या सुनते हुए, कॉक एंड थिंकिंग सोचते हुए, to make a meal of him, उसका भोजन बना लिया जाए। Came and stood under the tree, आई और खड़ी हो गई। इससे पहले, इसका मतलब है इसके पहले कहीं ना कहीं कुछ बात हो रही है इनके बारे में। तो ए से तो नहीं हम सेंटेंस स्टार्ट करेंगे और कोई ए से स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। As the night passed away, जैसे रात गुजरी, जैसे जैसे रात गुजरी, एंड the day down, जैसे सवेरा हुआ, माना सवेरा, डाउन मीन्स होता है ना सवेरा का प्रातः काल जिसे बोलते हैं, सूर्योदय का पहले का जो समय जो लालिमा आती है उसे डाउन बोलते हैं ना। तो and the day dawned, the cook the cock according to his custom set up a shrill crowing caw, जैसे बोलते हैं नहीं सुबह मॉर्निंग से पहले पक्षियों की आवाज़ में, वो ही है बात कर रहा है। तो बी यहाँ पर भी नहीं स्टार्ट करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे, देखते हैं सी से क्या, a dog and a cock, हाँ बिल्कुल सही, क्योंकि मैंने बताया ना इनडेफिनेट आर्टिकल के बारे में, डेफिनेट आर्टिकल के बारे में। तो पहली बार किसी को इंट्रोड्यूस कर रहे हो तो इनडेफिनेट आर्टिकल लगेगा, उसको पहले सेंटेंस में पेश करिएगा, तो सी से स्टार्ट हो जाएगा। अब देखो बी से भी नहीं होगा, डी से भी नहीं होगा, सी से होगा। सी के पास ऑप्शन आप दो हैं, अब सी के बाद डी आएगा या सी के बाद ए आएगा, ये देखना पड़ेगा। A dog and a cock having struck up an acquaintance went out on their travels together.
Nightfall found them in a forest. अच्छा, जैसे रात हुई तब वो अपने आप को कहाँ पाया, जंगल में पाया। So the cock flying up on a tree perched among the branches while the dog dozed below at the foot. यानी इसके बाद ये हुआ, तो जब झगड़ा हुआ उसके बाद सी के बाद डी लगाइए, सी डी हो जाएगा। सी डी एक पेयर है, देख लीजिए यहाँ पर। इसके बाद कह रहा है as the night passed away, बाद में कह रहा है, और फिर वो उसके नीचे खड़ा हो गया, यानी बी के बाद ए आना चाहिए था, तो बी के बाद ए, सी डी के बाद सी के बाद डी और बी के बाद ए, किसमें है, सी के बाद डी और बी के बाद ए, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर सेकंड में है। बहुत ही अच्छी स्टोरी है, अगर आप इसे पढ़ेंगे तो मज़ा आएगा, हंसते हंसते हंसेंगे आप। तो टाइम हो तो बिल्कुल पढ़िएगा इसको। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में फाइंड करना है इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड। चार ऑप्शन ऐसे दे रखे होंगे जिसमें से एक ऐसा वर्ड होगा जो इनकरेक्टली स्पेल्ड किया गया होगा, उसी को डिटेक्ट करना है, आपको पता करना है। डिटेक्टिव दे रखा है, डिटेक्टिव वो होते हैं जो डिटेक्ट करते हैं किसी चीज़ को, डिटेक्टिव होते हैं ना, डिटेक्ट वैसे तो डिटेक्टिव्स की एक जॉब भी होती है, है ना, एफ बी आई जैसे अमेरिकन में जो है, तो डिटेक्टिव्स बोलते हैं उनको। तो डिटेक्टिव मीनिंग समझ रहे हो, बिल्कुल सही से स्पेल्ड की गई है, कोई एरर नहीं है। प्रायोरिटी की भी स्पेलिंग बिल्कुल सही से स्पेल्ड की गई है, कोई एरर नहीं है। वैक्सीन की स्पेलिंग कितनी आसान है। अब दो हज़ार उन्नीस कोविड को लेकर अगर किसी को वैक्सीन की स्पेलिंग ना आए तो समझ लीजिए उसकी तैयारी क्या है। तो वैक्सीन वैक्सीन की स्पेलिंग क्या होती है, वैक्सीनेशन, ये वर्ड आप याद रखिएगा आपको ना। वैक्सीन की क्या होती है, V A double C I N E होता है ना, वैक्सीन होती है। इसी से बना है वैक्सीनेशन, आप वैक्सीनेशन भी लिख सकते हैं यहाँ पर। तो वैक्सीनेशन में क्या हो जाएगा, double C I N A T I O N हो जाएगा, ई की जगह पर यहाँ पर A T I O N हो जाएगा, वैक्सीनेशन हो जाएगा। कोविशील्ड की स्पेलिंग ज़रूर पूछिएगा, पूछी जाएगी, आप ज़रूर बताइएगा क्या होती है कोविशील्ड की spelling. C O V I S H I E L D होता है, याद रखिएगा ना। कोविशील्ड जो कोविशील्ड वैक्सीन है ना जो लगाई गई है, तो वही है। तो इसकी स्पेलिंग याद रखिएगा, कुछ डिफिकल्ट स्पेलिंग्स हैं और कुछ इंपॉर्टेंट स्पेलिंग्स हैं जो कोविड से रिलेटेड हैं, उनको जरूर याद रखिए। एविडेंस बिल्कुल सही से स्पेल्ड किया गया है। एविडेंस की स्पेलिंग पूछी गई है, कई बार इन्होंने सी की जगह पर यस लगा दिया है, याद रखिएगा इस पॉइंट को, है ना। एविडेंस नाउन है, स्पेलिंग्स बिल्कुल सही है यहाँ पर, तो बिल्कुल सही से स्पेल्ड की गई है। So option number third is going to be your right answer. Moving on next question number sixteen देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में फाइंड करना है सिनोनिम। किसका सिनोनिम फाइंड करना है, बैंक का। अब बोलते हैं ना बैंग बैंग थ्योरी भी आई थी एक, है ना, बैंग मूवी भी आई थी ऋतिक रोशन की। तो बैंग की मीनिंग हमें बतानी है यहाँ पर। बैंग का मतलब होता है एकदम से धप से कोई चीज़ बंद कर देना, जोर के साथ आवाज़ करना, यानी आवाज़ के साथ कोई चीज़ कर देना, पटक देना, कहीं चीज़ कुछ रख देना। मतलब बैंग की कई मीनिंग है। आप बैंग को मतलब कई तरीके से यूज़ कर सकते हो। एकदम श्रिल आवाज़ हो, बैंग बैंग, और आप अक्सर बोलते रहते हो बैंग के साथ प्रेपोजिशन ऑन लगाकर। कैसे बोलते हैं, बैंग ऑन बोलते हैं नहीं, bang on guys. Bang on guys का मतलब जैसे हमने कोई क्वेश्चन दिया और आपने उसे धड़ाम से आंसर दे दिया, बिल्कुल बढ़िया सही आंसर दे दिया, तो हम लोग बोलते हैं बैंग ऑन गाइज, है ना। यानी टीचर बोलता है, वो जो आपका इंस्ट्रक्टर होता है वो बोलता है बैंग ऑन, यानी एग्जैक्टली राइट। बैंग ऑन का मतलब क्या हो जाएगा, एग्जैक्टली राइट, एग्जैक्टली राइट, है ना, एग्जैक्टली राइट। बैंग ऑन बोलते ना, बैंग ऑन गाइस। तो बैंग के कई मीनिंग है, आप समझिएगा। बैंग का मतलब होता है ब्लो अप, मतलब उड़ा देना भी नहीं, एक्सप्लोड करना भी होता है, डिटोनेट करना भी होता है, बैंग कर देना। और बैंग को एकदम से कोई चीज़ धड़ाम से बंद कर देना या गिरा देना कहीं पर, वो भी बैंग होता है। कई मीनिंग है बैंग के। तो समझिएगा यहाँ पर बैंग की मीनिंग किस रूप में यूज की गई है, ये हमें देखना है। तो एकदम से कोई चीज़ नॉइज़िली पुट डाउन कर देते हो ना, बीट कर देते, जैसे बीटते हो ना किसी पर पटाख से, इस टाइप से, तो आवाज़ आती है। तो सेम मीनिंग यहाँ पर हो जाएगा। हमें सिनोनिम फाइंड करना है। सैंग जो वर्ड दे रखा है वो सिंग की फॉर्म दे रखी है, सिंग की सेकंड फॉर्म यहाँ पर दे रखी है। रैंक जो है वो रिंग की सेकंड फॉर्म यहाँ पर दे रखी है, तो ध्यान दीजिएगा। तो सो बैंग यानी बैंग का जो सिनोनिम हो जाएगा वो बीट हो जाएगा। Option number third is going to be your right answer. Ride, अब देखिए राइड मीन्स होता है सवारी करना, इसकी सेकंड फॉर्म जो होती है वो रोड होती है, रोड है ना। और थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, रिडन हो जाएगी, R I double D E N, ridden हो जाएगी ना, राइड रोड रिडन। तो मीनिंग मैंने बता दिया आपको। Option number third is going to be your right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कह रहा है हमें फाइंड करना है, फिलर की बात की जा रही है यहाँ पर। If you dash, अब समझिएगा इस सेंटेंस को, कह रहा है कि if you dash to newspapers you often, आप अक्सर क्या करते हो, you often get hundreds of messages. तो अब देखिए आप हंड्रेड्स ऑफ मैसेजेस कब पाते हो, ये रिजल्ट कब होता है, जब ये कुछ डिसीजन, ये कोई कंडीशन रही होगी, अब ये कंडीशन फुलफिल होगी तब ये रिजल्ट होगा। तो देखिए ये रिजल्ट कब आएगा, किस चीज़ का, ऐसा कौन सा ऑफन ऑप्शन चूज़ करने पर ये रिजल्ट हमें फाइन होगा। तो देखिए if you offend, offend means होता है किसी को नाराज़ करना, गुस्सा दिलाना, जिसे बोलते हैं ना ऑफेंड करना, किसी की भावनाओं को चोट पहुंचाना, ऑफेंड बोलते हैं ना उसे। इसे इसी से बना ऑफेंस मीन्स अपराध करना, इस टाइप से। तो ऑफेंड मीन्स होता है किसी की भावनाओं को चोट पहुंचाना, किसी को परेशान करना, अपराध करना, उसे ऑफेंड बोलते हैं। तो ऑफेंड तो नहीं होगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर फर्स्ट एलिमिनेट हो गया। डिस्क्राइब मीन्स होता है वर्णन करना, अगर आप डिस्क्राइब करोगे तो डिस्क्राइब के साथ प्रीपोजिशन टू नहीं लगाएंगे, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लेंगे, ये भी गलत हो जाएगा और मीनिंग भी नहीं है यहाँ पर, तो मैंने बता दिया ये भी गलत हो गया। प्रैक्टिस नहीं होगा यहाँ पर, प्रैक्टिस के दो मीनिंग होते हैं, एक तो यहाँ पर ये नाउन है, यस ये वाला होता तो वर्ब होती। तो if you practice to newspaper वो भी गलत हो जाएगा, प्रैक्टिस भी ट्रांजिटिव वर्ब है तो वहाँ पर भी डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लेती है, ये सब गलत हो गया। कितना देखो ऑप्शन एलिमिनेशन से मैंने सब चीज़ गलत कर दिया। तो ये जो ऑप्शन एलिमिनेशन है बेस्ट प्रोसेस होता है। अब देखिए सब्सक्राइबर है, सब्सक्राइब करते हो किसी चीज़ को तभी तो आप उसकी इन्फॉर्मेशन, उसके मैसेजेस को पाते हो ना। तो if you subscribe to newspapers, अब ध्यान दीजिएगा सब्सक्राइब के साथ टू ही प्रपोजिशन आता है, बिल्कुल सही से लिखा रखा है। तो if you subscribe to newspapers sorry news groups you often get hundreds of messages, बिल्कुल सही बात की गई है। So option number fourth is going to be your right answer. Moving on next question number eighteen. Question number eighteen में फाइंड करना है, सिनोनिम फाइंड करना है। Ponder, what do you mean by ponder? Ponder means होता है विचार करना बेसिकली। थोड़ा सा पानी पी लेते हैं।
पॉन्डर मीन्स होता है बेसिकली विचार करना, किसी बोलते हैं ना थिंक अबाउट। पॉन्डर का मतलब होता है थिंक अबाउट, किसी के बारे में विचार करना, किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतन करना, है ना, उस टाइप से पॉन्डर करना, पॉन्डरिंग कर रहा है इस टाइप से। तो कंसीडर करना भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। और भी सिनोनिम आपको मैं बता देता हूँ, सुनते रहिएगा। अगर कुछ नोट करना है तो ज़रूर नोट कर लीजिएगा। कंटेम्पलेट आपने वर्ड सुन रखा होगा ना, contemplate, C O N T E M P L A T E, contemplate भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। सेरेब्रेट आपने वर्ड सुन रखा है क्या, पूछा गया है वर्ड, याद रखिएगा इसे, cerebrate, C E R E B R A T E, cerebrate भी पूछा गया है वर्ड, इंपॉर्टेंट है। मल ओवर जरूर याद रखिएगा क्योंकि इसका प्रपोजिशन लेकर इसकी एरर आई है। मल के साथ ओवर लगाते हैं, मल ओवर है ना, मलिंग ओवर, किसी पर किसी चीज़ पर विचार करना मलिंग ओवर बोलते हैं। रुमिनेट बोलते हैं, रुमिनेट वर्ड आपने सुन रखा होगा, R U M I N A T E, ruminate के साथ बेसिकली प्रपोजिशन ऑन आता है ना, ruminate something on, ruminate on करना something, ruminate on something. Cogitate के साथ भी प्रपोजिशन ऑन ही आता है ज़्यादातर, बट प्रपोजिशन जो होते हैं वो डिपेंड करते हैं कॉन्टेक्स्ट और सेंटेंस पर। मैंने बता दिया जनरली आता है, फिक्स नहीं है कि यही आता है। कॉजिटेट आपने वर्ड सुन रखा होगा ना, कॉजिटेट, कॉजिटेट का भी मतलब होता है यहाँ पर मल करना, विचार करना, हाँ ना, पॉन्डर करना। म्यूज़ आपने वर्ड सुन रखा होगा, muse, M U S E, muse भी सिनोनिम हो जाएगा। एक्सकॉजिटेट वर्ड आपने सुन रखा है क्या? आपने कॉजिटेट वर्ड सुन रखा है, कॉजिटेट हो चाहे एक्सकॉजिटेट हो, दोनों के दोनों सेम मीनिंग देते हैं, कॉजिटेट है ना, कॉजिटेट, कॉजिटेट हो और चाहे एक्सकॉजिटेट हो, इसका भी सेम मीनिंग है, वही क्या कि विचार करना है ना, पॉन्डर करना, इस टाइप से। बहुत सारे सिनोनिम मैंने बता दिए। एक आध ईडियम में सुन लीजिए। एक ईडियम आता है beat one's brain out, beat one's, one's कौन सा पॉजेसिव केस वाला, ब्रेन आउट है ना, ये इसका ईडियम होता है। इसका भी मतलब होता है कि विचार करना, सोचा विचारी करना है ना, गहन सोचा विचारी करना जैसा बोलते हैं। एक और ईडियम है कजल, ध्यान दीजिएगा, C U D G L E, cudgel one's, one कौन सा पॉजेसिव केस वाला, वंस ब्रेन्स, ब्रेन्स, ये भी इसका ईडियम है, पूछा गया है ना, cudgel one's brains about something, तो का भी मतलब होता है पॉन्डर करना। कजल मीन्स होता है क्या, छड़ी होती है, आपने सुना रखा होना कजल, सहारा जैसे बोलते हैं, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा। तो अब बाकी ऑप्शन देख लेते हैं, सब बहुत सारे सिनोनिम बता चुका हूँ। टर्मिनेट समझते होता है, टर्मिनेशन से बना है, टर्मिनेट करना है ना, वैसे तो समाप्त करना जिसे बोलते हैं ना, किसी चीज़ को एंड कर देना उसे टर्मिनेट कर देना बोलते हैं, तो इसके सिनोनिम नहीं होगा। सेलिब्रेट जानते हो, एंजॉय करना उसे बोलते हैं। एजिटेट क्या होता है, एजिटेट मतलब किसी को परेशान करना जैसे बोलते हैं ना, एजिटेट कर दिया, बहुत ज़्यादा एजिटेट कर देना मतलब भड़काना, परेशान, परटर्ब आपने वर्ड सुन रखा होगा। इस एजिटेट का एक सिनोनिम वर्ड होता है रफल, रफल भी इसका सिनोनिम हो जाएगा एजिटेट का। परटर्ब आपने वर्ड सुन रखा होगा, P E R T U R B, perturb भी इसका सिनोनिम हो जाएगा एजिटेट का। तो मेडिटेट का मतलब होता है ध्यान मग्न करना, रुमिनेट करना। मेडिटेट का भी मतलब सेम होता है जो पॉन्डर का होता है। So option number fourth is going to be your right answer. Moving on next question number nineteen. Question number nineteen में फाइंड करना है, पैसिव वॉइस की बात की जा रही है यहाँ पर, देखते हैं। लिखा है the spider on the wall, the spider on the wall, ये हमारा पूरा सब्जेक्ट हो गया। फ्राइटेंड मेन वर्ब हो गई, frightened whom Jaya, sorry Jiya, Jiya को फ्राइटेंड कर दिया, डरा दिया। The spider on the wall frightened Jiya. अब देखिए जिया हमारा मेन ऑब्जेक्ट है, हमें पता है सब एक्टिव वॉइस में जो हमारा ऑब्जेक्ट होता है पैसिव वॉइस में वही हमारा सब्जेक्ट बन जाता है। तो जिया को उठा लो और फ्राइटेंड से पता चलता है कि सेंटेंस हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। पास्ट इंडेफिनिट टेंस की जो हेल्पिंग वर्ब होती है एक्टिव पैसिव के लिए वो वॉज या वर होती है, है ना, वॉज या वर होती है। सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए वॉज और प्लूरल सब्जेक्ट के लिए वर होती है, तो ये बात याद रखिएगा। अब हमारे पास जिया यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वॉज लगेगा, तो क्या हो जाएगा। अब दिया देखो वॉज इसमें भी नहीं है, आ, देखो इसमें देखो गया the spider on the wall was frightened, इसमें तो उल्टा ही बता दिया है ना, कौन डर गया, स्पाइडर डर गई, गलत हो गया है। तो यहाँ पर लिखा जिया हैज़ बीन, ये भी गलत हो गया। अब देखो लिखा जिया वॉज फ्राइटेंड, बिल्कुल सही है, Jiya was frightened by the spider on the wall, बिल्कुल option number fourth is going to be right answer है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। ट्वेंटी में फाइंड करना है एंटोनिम, किसका एंटोनिम फाइंड करना है, एक्सपंज। एक्सपंज का मतलब होता है बेसिकली मिटा देना किसी वो चीज़ को, है ना, जैसे मिटा मतलब मिटा देते हैं, हटा देते हैं, उसे एक्सपंज कर दिया जाता है। एक्सपंज जैसे कोई कहीं किसी मूवी से कुछ आर्टिकल या कुछ टाइटल हटा दिया जाता है उसे भी एक्सपंज करना बोलते हैं ना, मिटा दिए गए, इरेडिकेट कर दिए गए, इरेज कर दिए गए। सो एक्सपंज का सिनोनिम अगर मैं बात करूँ तो इरेज भी वर्ड इसका सिनोनिम हो जाएगा, इरेज हो जाएगा। रिमूव वो इसका सिनोनिम हो जाएगा, R E M O V E, remove हो जाएगा। डिलीट जानते हो इसका सिनोनिम हो जाएगा डिलीट, डिलीट कर लेते हो, कर देते हो। वाइप आउट इसका सिनोनिम हो जाएगा, वाइप आउट, वाइप आउट इसका सिनोनिम हो जाएगा। इफेस आपने वर्ड सुन रखा होगा, इफेस भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। ऑब्लिमिनेट एक वर्ड होता है, हाँ ऑब्लिमिनेट, हाँ शायद बिल्कुल ऑब्लिमिनेट, जरा ये वर्ड चेक कर लीजिएगा, ऑब्लिमिनेट होता है कुछ होता है, ऑब्लिमिनेट ही होता है, इसका भी मतलब होता है एक्सपंज कर देना है, मिटा देना किसी का। इरेडिकेट वर्ड सुना ही रखा होगा, इरेडिकेट, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा ना। तो बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। वाइप इसका सिनोनिम हो जाएगा, है ना, और ड्रॉ का मतलब भी होता है खींच लेना, इसका सिनोनिम हो जाएगा। ओमिट भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, ओमिट का मतलब होता है छोड़ देना, त्याग देना, उसे बोलते हैं ओमिट कर देना। तो add is going to be antonym of expunge. Add means होता है जोड़ना, एक्सपंज मीन्स होता है हटाना। तो ख़त्म कर दिया, मिटा दिया, ऐड एक्सपंज कर दिया, जोड़ दिया, ऐड कर दिया। So option number second is going to be your right answer. Moving on next question number twenty first. Twenty first हमारा ये ग्लोज टेस्ट आ गया। ग्लोज टेस्ट में पढ़ते हैं सेंटेंस देखिए।
Essaouira, अच्छा इस्वाराज ओरिजिन्स स्ट्रेच, ये इस्वाराज मुझे लगता है वो मोरक्को की, एक मोरक्को का शहर है, वहाँ की बात की जा रही है। तो Essaouira's origins stretch back to pre historic time से पहले के समय की बात कर रहा है। And this spot on Morocco's Atlantic coast a centre of culture. अब देखिए क्या लिखा है, culture and culture and commerce ever since. ध्यान दीजिए, culture and commerce ever since, ever since लग गया है, इससे पता चल रहा है कि बात की जा रही है टाइम की, और टाइम को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास परफेक्ट टेंस आते हैं, यह बात याद रखिएगा। तो यहाँ पर हम बीन का यूज नहीं करेंगे, डायरेक्टली बीन का यूज जनरली नहीं करता है पैसिव में। हैड बीन, हैड के साथ बी तो नहीं आता है कभी हाल में। Have been यहाँ पर देखेंगे या हैज़ बीन देखेंगे, ये हमें बात देखना। लिखा है Essaouira's origin stretch back to prehistoric times and this spot on Morocco's Atlantic coast. This spot, this spot कौन सा spot, this spot, this spot singular है, सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो वर्ब सिंगुलर होगी, तो ये भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी option number sorry second is going to be your right answer. Has been रहा है, क्या रहा है, culture and commerce ever since, तब से लेकर अब तक कल्चर एंड कॉमर्स रहा है। क्या रहा है, वो स्पॉट रहा है मोरक्को अटलांटिक कोस्ट का। So option number second is going to be your right answer. Question number twenty second में कह रहा है कि हाँ सिंस, एवर सिंस, तब से, सेंचुरीज, फॉर सेंचुरीज होता है तो बहुत आसान है, ये तो बहुत ही आसान है। फॉर सेंचुरीज सदियों से, जैसे बोलते हैं ना फॉर सेंचुरीज, ऐसा बोलते नहीं घंटों से, फॉर आवर्स है ना, महीनों से, फॉर मंथ्स, सालों से, फॉर ईयर्स, सेंचुरी शताब्दियों से, फॉर सेंचुरीज लगा दिया तो ना, तो बिल्कुल आसान है इसे। Option number third is going to be your right answer. For centuries the harbour town was an important trading post. किसका इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पोस्ट था, किसका किसका था, ये बात समझ में आ रही है। चलिए twenty third twenty third number देखते हैं। ट्वेंटी थर्ड में हमें फाइंड करना है trading, important trading post, trading post किसका, बोथ, दोनों का, बोथ में किसका किसका, बोथ मीन्स होता है बोथ के साथ एंड आता है, याद रखिएगा, यानी तो बोथ इसका भी और इसका भी, यानी कि दोनों का। तो किसका, both a sea sea port and as the north western, यानी नॉर्थ वेस्टर्न का भी और सी पोर्ट का भी, तो उतना जितना, यानी सो एज, ध्यान दीजिएगा एज एज लगा है तो एज भी यहाँ आना चाहिए, कलोकियल टाइप का मेन हो जाएगा, ये एज हो जाएगा ना, एज एज टाइप सा एज है ना, तो एंड लगा है ना, इसके पास भी एज है, अगर एंड के बाद भी एज है तो इसके बाद पहले भी एज हो जाएगा, ये भी समझिएगा। और बोथ के साथ एंड लगता है, ये बात याद रखिएगा। तो यहाँ पर एज हो जाएगा, तो बहुत आसान है, एलिमिनेशन से कर सकते थे, है ना, ये सारे गलत हो जाएंगे। So option number fourth is going to be your right answer. मुझे नहीं लगता ये टफ है, हमें मीनिंग भी नहीं समझ में आ रही है, बट फिर भी ग्रामेटिकली हम सही कर ले रहे हैं क्योंकि कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो ये ऐसा आप भी करिए, और कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, कुछ भी टफ नहीं है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ में देखते हैं। लिखा है तो as both sea sea port and as the north western terminus of a caravan Stretching across the desert to, अच्छा स्ट्रेचिंग अक्रॉस कहाँ से कहाँ तक स्ट्रेच करते हुए, डेजर्ट टू टिम्बकटू, है ना, टिम्बकटू इन अफ्रीकाज इंटीरियर, अच्छा अफ्रीका के इंटीरियर में तक। तो यहाँ पर प्रिपरेशन इन आएगा, मैं इससे पहले पैसेज पढ़ चुका हूँ, ध्यान दीजिएगा, तो इन यहाँ पर आएगा। तो अब देखिए वे तो नहीं होता है, हाईवे, हाईवे की बात यहाँ नहीं की जा रही है, किसी स्ट्रेचिंग कारवां की बात की जा रही है, तो डायरेक्शन डायरेक्शन भी नहीं होगा, उससे बेटर वर्ड है रूट ही, है ना। तो क्या हो जाएगा, caravan route stretching across the desert Timbuktu in Africa's interior, in ही लगेगा, है ना, अफ्रीका में होते हुए इस टाइप से, तो इन ही लगेगा, इन लगना चाहिए था, इन ही, है ना, प्रपोजिशन क्योंकि आगे थे। एबव नहीं लगेगा, एबव मीन्स होता है ऊपर, ऑन मीन्स पर, ओवर मीन्स के ऊपर, तो कुछ नहीं लगेगा, इन लगेगा। So option number fourth is going to be your right answer इसका, है ना, फोर्थ हो जाएगा इन, यहाँ पर क्या हो जाएगा, इन हो जाएगा। तो इसके साथ ही हम लोगों ने क्या किया, एक और पेपर सॉल्व कर लिया, एक दो, अब दो ही तीन चार पेपर हमारे पास बचे हैं शायद, उनका भी जल्दी से समापन कर लेंगे। इसके बाद जो सीरीज स्टार्ट करेंगे वो भी अच्छे से सॉल्व करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते अच्छे से रहिए, रिवीजन अच्छे से करते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद दोस्तों।